नमस्कार दोस्तों, देखिए आजकल के टाइम में अगर आप किसी को कुछ भी समझाना चाहेंगे, चाहे वो आपके हस्बैंड हो, चाहे आपके बच्चे हो या आपकी वाइफ हो, तो वो समझाना मुश्किल होता है, क्योंकि आजकल के टाइम में सबको यही लगता है कि हम बिल्कुल सही हैं। तो इसका सबसे अच्छा तरीका ये है कि जब आप मेडिटेशन कर रहे होते हो तो अपने जो ज्ञान चक्र होता है यहाँ से किसी को उस समय मैसेजेस भेजिए। अगर आपके बच्चे पढ़ते नहीं हैं, अगर वो आपकी बात नहीं मान रहे हैं, तो उस समय उनको पॉजिटिव मैसेजेस भेजिए कि बच्चे आपको आज पढ़ना है, आप बहुत अच्छे बच्चे हो, आप वो पॉजिटिव मैसेजेस भेजिए उस समय। अगर आपकी वाइफ आपकी बात नहीं मान रही है तो आप उस समय उनसे उनको मैसेजेस भेजिए। आपके हस्बैंड आपकी बात नहीं मान रहे हैं तो आप जब मेडिटेशन करते हैं उस समय उनको मैसेजेस भेजिए और उसके बाद उनमें चेंजेस देखना, क्योंकि जब आप मेडिटेशन करते हो आप उस समय जब मैसेजेस भेजेंगे ना, उसका इफेक्ट अलग होता है। यही है, अगर कोई बंदे को आप उस समय कहो कि आप ये सही नहीं कर रहे, आप इसको ऐसे करो, वो उसको नेगेटिव लेगा, क्योंकि पहले ही वो कोई बंदा गुस्से में है, उस समय आप उसको समझाओगे तो वो पॉजिटिव कभी भी नहीं जाएगा। इससे अच्छा है कि जब आप मेडिटेशन करते हैं उस समय उसको अपने मैसेजेस भेजिए, बहुत ज़्यादा चेंजेस मिलेंगे आपको। जय श्री कृष्णा।